Hello friends, welcome back to my channel. और आज हम करने वाले हैं realme X7 Max device का Geekbench 5 test. इस टेस्ट से पता चलेगा कि CPU की परफॉर्मेंस कितनी ज़्यादा इंप्रूव हुई है इस अपडेट के बाद। इस अपडेट के बाद थोड़े बहुत चेंजेस मुझे देखने को तो मिले हैं, वो मैं आपसे एक पूरी ओवरऑल वीडियो में शेयर करूँगा। ये C.14 update है, जैसे कि मैंने बताया लास्ट वीडियो में मैंने अपडेट किया था इसको, और अब मैं इसका मतलब वीडियो बाय वीडियो नए नए टेस्ट करूँगा इस पर और आपको दिखाऊँगा। तो यहाँ पे Geekbench 5 test करेंगे और इसके स्कोर भी बताऊंगा और साथ साथ थोड़े बहुत मैं आपको बता ही देता हूँ कि क्या चेंजेस आए हैं। तो पहले क्या होता था ना, मतलब पहले अगर आपने Xiaomi वगैरह Xiaomi वगैरह के डिवाइसेस अगर आपने यूज़ किए हैं तो आपको पता ही होगा ये चीज़ कि जब भी हम कोई ऐप को इंस्टॉल करते हैं ना, उसके बाद एक वो चेकिंग चेकिंग टाइप का कुछ आता था उन डिवाइसेस में। ये नोट थ्री मतलब बहुत टाइम से आ रहा था। तो अब Realme वालों ने क्या किया ना, उन्होंने उनको लगा कि हम कुछ तो करें, कुछ तो करें, कहाँ और ऐड दिखाएं, तो उन्होंने वो चीज़ यहाँ पे इंटीग्रेट कर दी है। इसके लिए एक मैं सेपरेट वीडियो तो ज़रूर बनाने वाला हूँ कि ये क्या चक्कर है, उसमें चेकिंग चेकिंग के नाम पे आपको बस एड्स दिखाए जाएंगे वहाँ पे। तो इसीलिए ये इतनी seven eighty seven M B की अपडेट थी, मतलब अपडेट बाय अपडेट। मुझे पता है एंड्रॉयड ट्वेल्व इतना स्टेबल नहीं है, मान ली बात आपकी, लेकिन अपडेट बाय अपडेट आप ऐसे इंटीग्रेशन करते जाओगे एड्स की तो कैसे काम चलेगा। ठीक है, जो भी है, कंपनी को भी प्रॉफिटेबल बनना है, ऊपर से चाइनीज़ कंपनीज़ के ऊपर तलवार लटका के रखी है हमारी गवर्नमेंट ने, क्योंकि ये एक अच्छी चीज़ है। और आ, मेरे हिसाब से तो अब गवर्नमेंट को एक से स्ट्रिक्ट एक्शन लेने चाहिए ना कि जिन भी डिवाइसेस के साथ चार्जर नहीं आ रहा है उनको फ़ोन वो डिवाइसेस सेल करने का ही उनका लाइसेंस कैंसिल कर देना चाहिए। क्योंकि ऑब्वियसली अभी मैंने ज्ञान थेरेपी की एक वीडियो देखी, वहाँ पे वो बोल रहे थे कि अगर आपको कोई भी मतलब जैसे अभी जितने भी फ़ोन आ रहे हैं उनमें अगर कोई भी डिफेक्ट होता है किसी और थर्ड पार्टी चार्जर की यूज़ से, तो वो लोग वारंटी क्लेम नहीं करने देंगे। तो यार अगर आप वारंटी क्लेम नहीं करने दोगे तो आप चार्जर प्रोवाइड करो ना बॉक्स में ऑब्वियसली। तो ये एक सीन हो रहा है, तो ये मुझे लगता है कि गवर्नमेंट को इस पर स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए। और साथ ही साथ एक ही चीज़ में मैं ये बोलूँगा कि एप्पल के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं, जैसे कि मैं आईपैड यूज़ कर रहा हूँ, इसमें से लाइटनिंग की लाइटनिंग पोर्ट जो है ना वो बिल्कुल रिमूव कर देना चाहिए। वो बिल्कुल सेंसलेस चीज़ लगती है मुझे। अब ये बाकी डिवाइसेस के बारे में मैंने बहुत बोल दिया, सेंसलेस चीज़ मैं और थोड़ा एलेबरेट कर देता हूँ इसी में, क्योंकि उसमें स्पीड भी नहीं आती है और उसमें चार्जिंग की स्पीड भी नहीं है और डेटा ट्रांसफ़र की स्पीड भी नहीं है, तो उसको लगा के क्यों रखा है लाइटनिंग पोर्ट को, मुझे ये समझ नहीं आता। ठीक है, ये पॉइंट हो गया। अब यहाँ पे हम बात करते हैं इसके और चेंजेस के बारे में। तो लाउड स्पीकर की जो वॉल्यूम है ना वो मुझे तेज़ लगने लगी है, पहले जो थी वो कम हो गई थी, वो अब वापस से सही हो गई है।
फाइनली। और इसका C P U throttling test वगैरह भी करूँगा मैं इसके बाद, तो उसको भी आप देखना ज़रूर, और एन टू टू बेंचमार्क को भी देख लेना, उसके हिसाब से आपको एक आइडिया लग जाएगा कि ये अपडेट आपको करनी चाहिए या नहीं। एक दो दिन बाद मैं इसकी बैटरी की वीडियो तो डालने ही वाला हूँ, तो चैनल पे बने रहिएगा और लाइक बटन को दबा दीजिएगा और कमेंट ज़रूर करिएगा, क्योंकि उससे होता क्या है ना, जितना आप कमेंट करोगे उतनी ज़्यादा मेरी वीडियोस लोगों तक लोगों तक पहुँचेगी जो आपके जैसा मतलब हमारे जैसा एक फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, उनकी थोड़ी मदद हो जाएगी कि उनको समझ में आएगा कि ये अपडेट करनी है या नहीं। तो कमेंट ज़रूर करिएगा कि आगे मैं और किस बारे में वीडियो बनाऊँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 93% ऑलरेडी हो चुका है। अब ये जैसे ही 100% होगा हमें स्कोर मिल जाएगा और पता चल जाएगा कि क्या इंप्रूवमेंट देखने को मिले। वैसे ये अपडेट मुझे सी डॉट थर्टीन से काफ़ी बेहतर लग रही है। अभी मैंने एक दिन ही हुआ है मुझे यूज़ करते हुए इस अपडेट को, और मुझे काफ़ी सही सा लग रहा है, मतलब पूरा जो भी है इसका आप देख लो। स्कोर आया है 973 और 2957। मल्टी कोर थोड़ा सा वीक मैं कहूँगा, 3000 के ऊपर जाता था, लेकिन 50-60 पॉइंट का वो इतना डिवाइस का फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन 973 सिंगल स्कोर में आ रहा है और 2957 मल्टी स्कोर मल्टी कोर में आ रहा है। अब ये स्कोर डिवाइस टू डिवाइस भी डिफर कर सकते हैं। मेरे मोबाइल की अभी मेमोरी पूरी अटमोस्ट फुल है, फुल है, मतलब 75 टू 80% फुल मेमोरी है, क्योंकि यार डेटा इतना सारा होता है ना, मैं उसको डिलीट नहीं कर सकता। जैसे कि मैंने बताया वन ट्वेंटी एट जी बी का वेरिएंट है मेरे पास, इस वजह से हो सकता है थोड़े बहुत स्कोर ऊपर नीचे हों। आप भी टेस्ट करना और बताना कि आप कौन से वर्जन पे हो और आपका कितना स्कोर आ रहा है। बाकी अगर आपको कोई भी प्रोडक्ट बाय करने हो इससे रिलेटेड तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वहाँ से चेकआउट करो, ज़रूर करना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.